हेलो दोस्तों दोस्तों एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है Jammu and Kashmir service selection board के एग्जामिनेशन को लेकर, जिनमें हम बात करेंगे जूनियर इंजीनियर और जो अभी सब इंस्पेक्टर के पोस्ट की एग्ज़ाम चल रहे हैं उनसे रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है। जी हाँ दोस्तों, Jammu and Kashmir high court यानी high court of Jammu and Kashmir and Ladakh ने जो जेकेएसएसबी के जूनियर इंजीनियर सिविल जल शक्ति और सब इंस्पेक्टर के पोस्ट जो एपटेक जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करने वाली एजेंसी थी, उसका जो टेंडर है जो जेकेएसएसबी ने एपटेक कंपनी को दिया था जेकेएसएसबी के एग्ज़ाम को कंडक्ट करने के लिए, उस टेंडर को क्वैश किया गया है। दोस्तों इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है वो एपटेक का ब्लैक लिस्ट होना है। जैसे दोस्तों आपको पता ही होगा कि Jammu and Kashmir service selection board ने खुद ही टर्म्स एंड कंडीशंस रखी थी कि जो जेकेएसएसबी के आने वाले एग्ज़ाम को कंडक्ट करने वाली कंपनी होगी वो किसी भी स्टेट से किसी भी तरह ब्लैक लिस्ट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ब्लैक लिस्ट होने की ही वजह से जो प्रीवियस एग्ज़ाम थे जो जेकेएसएसबी ने कंडक्ट किए थे, जो कि मेरिट ट्रैक ने कंडक्ट किए थे, उस कंपनी को कई सारी स्टेटस ने ब्लैक लिस्ट किया था, क्योंकि वो जो कंपनी यानी मेरिट ट्रैक की मैं बात कर रहा हूँ उसको इरेगुलरिटीज़ में इरेगुलरिटीज़ के लिए दोषी पाया गया था, जिसकी वजह से फिर ये जो कंपनी है मेरिट ट्रैक उसको ब्लैक लिस्ट किया था। फिर बाद में जो एग्ज़ाम उसने लिए थे वो एक, सारे एग्ज़ाम जो है जेकेएसएसबी ने कैंसिल किए और उसके बाद उन्होंने टेंडर निकाले और टेंडर में जेकेएसएसबी ने क्लियर किया था कि जो हमारी नेक्स्ट एग्जामिनेशन कंडक्ट करने वाली कंपनी होगी वो किसी भी तरह से ब्लैक लिस्ट नहीं होनी चाहिए किसी भी स्टेट की तरफ से। लेकिन जब टेंडर निकाले गए और उसके बाद जेकेएसएसबी ने जो नया टेंडर दिया वो उसने एपटेक कंपनी को दिया और इसके ऊपर जेके जम्मू एंड कश्मीर के जो एस्पिरेंट्स हैं, कई सारे वकील जो हैं, उन्होंने जेकेएसएसबी के ऊपर जो केस है वो किया और और केस में ये कहा गया कि ये जो कंपनी है ये ऑलरेडी ब्लैक लिस्टेड है जिसको नया कंट्रैक्ट मिला है यानी एपटेक, और ये किस तरह जेकेएसएसबी के आने वाले एग्ज़ाम एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कर सकती है। तो इस सिलसिले में केस चल रहा था हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट का आज डिसीजन आया है जिसमें ये जो टेंडर है इसको क्वैश किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर हाई कोर्ट ने अब जो है अपनी इंस्ट्रक्शंस दी है और ये कहा है कि अब एक कमेटी बनाई जाएगी और इस कमेटी को अब अपना रिपोर्ट जो है वो देना होगा। और ये जो कमेटी बनाई जाएगी इसमें रिटायर्ड हाई कोर्ट जज भी एक मेंबर होना चाहिए और जो तमाम तरह की डिटेल जो है इरेगुलरिटी से रिलेटेड वगैरह ये सारा कुछ वो देखेंगी। तो दोस्तों बाकी अगर आप ये पूरी जो पीडीएफ है इसको पढ़ना चाहते हैं तो इसकी लिंक जो है हमने ऑलरेडी अपनी Telegram चैनल पर अवेलेबल कर दी है। तो मैं चाहूँगा कि आप इस पीडीएफ को अच्छे से पढ़ें, इस ऑर्डर को अच्छे से पढ़ें। तो यहाँ पर आप क्लियरली पढ़ सकते हैं जो हाई कोर्ट का ऑर्डर आया है, यहाँ पर लिखा गया है e tender number 19 of 2022 dated thirtieth September 2022 for the conduct of its various examination through computer based tests mode is quashed. तो यहाँ पर आप क्लियरली ये देख सकते हैं। Subsequently all the exams with Junior Engineer Civil Jal Shakti Department and Sub Inspector Home Department held by respondent number one यानी Aptech through respondent number two in furtherance of the aforementioned award to uh, award of contract to conduct the examination are set to aside cancelled at whatever stage they are so on. मतलब जो एग्जामिनेशन अभी चल रहे हैं उनको फ़िलहाल कैंसल कर दिया गया है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है जम्मू एंड कश्मीर के स्टूडेंट्स के लिए और एक बैड न्यूज़ भी है। मैं चाहूँगा कि आप इसको खुद से पढ़ें, मुझसे पढ़ा नहीं जाता आगे।